प्रमुख तिलहन फसल होने के बावजूद सोयाबीन का सही दाम किसानों को नहीं मिल पा रहा। पिछले तीन दिन से महाराष्ट्र की पिचानवे फीसद मंडियों में सोयाबीन का दाम MSP से नीचे लुढ़क गया है। राज्य की ज़्यादातर मंडियों में इसका दाम तीन हज़ार से लेकर चार हज़ार दो सौ रुपये प्रति क्विंटल तक है, जबकि केंद्र सरकार ने MSP चार हज़ार छः सौ रुपये तय की गई है। इससे कम दाम मिलने का मतलब घाटा होना है। वहीं महाराष्ट्र देश का दूसरा सबसे बड़ा सोयाबीन उत्पादक है। वहाँ के लाखों किसानों की आजीविका इसकी खेती पर निर्भर करती है, लेकिन इस साल सही दाम न मिलने से वो किसान परेशान हैं। किसानों का कहना है कि सरकार की खाद्य तेल आयात नीति ही ऐसी है कि भारत के तिलहन फसलों के उत्पादक किसानों को घाटे का सामना करना पड़ रहा है। वहीं महाराष्ट्र agriculture मार्केटिंग बोर्ड के अधिकारियों के अनुसार 25 मार्च को लासलगांव विचुर मंडी में सिर्फ 160 क्विंटल आवक के बावजूद इसका न्यूनतम दाम सिर्फ तीन हजार रुपये प्रति क्विंटल रहा, जबकि इसकी उत्पादन लागत प्रति क्विंटल तीन हजार उनतीस रुपये आती है और अधिकतम दाम चार हजार तीन सौ छत्तीस तो औसत चार हजार तीन सौ रुपये देखने को मिला। इसी तरह 24 मार्च को वरोरा मंडी में सोयाबीन का न्यूनतम दाम तीन हजार छः सौ रुपये प्रति क्विंटल पर सिमट गया। वहीं राज्य की ज़्यादातर मंडियों का भी यही हाल है। MSP का रेट किसानों को नहीं मिल पा रहा। पैसे की ज़रूरत की वजह से किसानों को मजबूरी में सोयाबीन बेचना पड़ रहा है। किसानों को सोयाबीन का सही दाम भले ही ना मिल रहा हो, लेकिन कृषि जानकारों का कहना है कि सोयाबीन का खाद्य तेलों में अहम योगदान है। भारत खाद्य तेलों का प्रमुख आयातक देश है और आयात की निर्भरता और विदेशी मुद्रा खर्च के बोझ को कम करने में सोयाबीन महत्वपूर्ण योगदान दे रहा है। अगर दाम लगातार कम मिलता रहा तो किसान इसकी खेती कम कर देंगे। सोयाबीन भारत के व्यावसायिक तौर पर सत्तर के दशक में आई थी। इसने अब यहाँ की तिलहन फसलों में दूसरा स्थान हासिल कर लिया है। भारत में उत्पादित कुल सोयाबीन का लगभग चौरानवे फीसद महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और राजस्थान से आता है। ऐसे में अब किसान फिलहाल दामों में कमी के चलते सोयाबीन बेचने को मजबूर है। Bureau report, market times TV.